शुक्रिया।
श्री दीपेंद्र हुड्डा जी।
धन्यवाद सभापति महोदय, राष्ट्रपति अभिभाषण की इस चर्चा में मुझे मौका देने के लिए। जब इस सदन में राष्ट्रपति जी अपनी अभिभाषण उन्होंने शुरू किया तो हम लोग बड़ी गहरी रुचि से सुनना चाह रहे थे, क्योंकि सरकार की क्या दृष्टिकोण है, क्या सोच है, काफ़ी कुछ उस अभिभाषण के माध्यम से देश के सामने रखा जाता है। मगर जब धीरे धीरे जैसे जैसे वो आगे बढ़ी तो सबसे पहले तो हमें ये समझ में नहीं आया कि ये अभिभाषण 2024 में बनी हुई भाजपा सरकार के का है या ये अभिभाषण 1977 में बनी जनता पार्टी की मोरारजी सरकार का है या ये अभिभाषण 2014 में बनी प्रथम मोदी सरकार का है। क्योंकि जब इमरजेंसी पे इतना बड़ा लेख, इतना बड़ा उल्लेख इमरजेंसी का किया गया तो उसका क्या संदर्भ है समझने में समय, और उसके बाद इतना लंबा उल्लेख किया गया, ऐसा लगता था कि नहीं नहीं इमरजेंसी के बाद इलेक्शन हुआ और जनता की सरकार, जनता पार्टी की सरकार 1977 में बनी, शायद वो अंश वहाँ से लिया गया हो। फिर उसके बाद प्रचंड बहुमत बताया गया, पूर्ण बहुमत बताया गया और ये बताया गया, बहुत से ऐसे वायदों को दोहराया गया जो 2014 में और 19 में हम सुन रहे हैं, सुनते आ रहे हैं। तो हमें लगा शायद 2014 के राष्ट्रपति अभिभाषण के कुछ अंश वहाँ से लिए गए हों, मगर बाद में एहसास हुआ कि शायद मौजूदा सरकार ने किस सन की ये सरकार है, 2024 की है या 1977 की है, 2014 की है, 19 की है, इसको समझने में शायद भूल नहीं करी। उन्होंने इस जनादेश को और जनादेश की भावना को समझने में भूल करी जो पिछले 3-4 दिन से हमने सरकार की कार्यशैली देखी। ये जो जनादेश है, इस जनादेश के माध्यम से देश के लोगों ने, ये बात सही है, हम स्वीकार करते हैं कि संख्या बल सत्तारूढ़ दल को देने का काम किया है, लेकिन ये भी सत्य है कि इस जनादेश ने नैतिक बल देश के विपक्ष को देने का काम किया, एक मजबूत विपक्ष को जन देश के लोगों ने जन्म देने का काम किया है। देश के लोगों ने अपनी वोट से देश के संविधान को बचाने का काम किया है, देश के प्रजातंत्र को बचाने का काम किया है और देश के प्रजातंत्र में एक संतुलन लाने का काम किया है। ये नैतिक बल प्रजातंत्र में बहुत करिश्माई है। नैतिक बल, इस नैतिक बल में इतना करिश्मा है कि आपने देखा होगा कि जब ये जनादेश आया तो उसी रात जो तंत्र जो प्रचार तंत्र सरकार के लिए झुका रहता था, रात तक टीवी चैनलों पर बहुत से चैनल के एंकर माफ़ी मांग रहे थे, बहुत से सेफोलॉजिस्ट रो रहे थे, हाथ जोड़ रहे थे। जब एनडीए की बैठकें हुई अगले दो तीन दिन में, तो उन बैठकों में कहीं खुशी दिखाई नहीं दे रही थी किसी के चेहरे पर। और जब इंडिया गठबंधन की बैठकें हो रही थी, सभी एक दूसरे के गले मिल रहे थे, हर के चेहरे पे चमक थी, मिठाइयाँ बांटी जा रही थी। ये नैतिक बल की कर, का करिश्मा है। देश के लोगों ने एक मजबूत विपक्ष दिया है और आपके बहुमत को छीनकर आपके अहंकार को भी चोट मारने का काम देश के लोगों ने किया है। जिस तानाशाही और अहंकारी कार्यशैली से आप चल रहे थे, देश के लोगों ने उसको अस्वीकार किया है और बहुमत छीनकर उस अहंकार को तोड़ा। ये वही अहंकार है सर, जिस अहंकार को हमने देखा जब किसान आंदोलन में तीन कृषि कानून देश के इतने बड़े वर्ग के लिए आपने बिना संसद में लाए, ऑर्डिनेंस से पास कर दिया और उसके बाद वो वर्ग उठ खड़ा हुआ। दिल्ली के चारों तरफ एक साल से ज़्यादा वो किसान वर्ग बैठा रहा। साढ़े सात सौ शव इन धरनों से वापस पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान अपने गांव में उन किसानों के गए, लेकिन सरकार की तरफ से सहानुभूति के दो शब्द भी व्यक्त नहीं हुए। ये वो अहंकार का चेहरा था जो देश के लोगों ने देखा और ये वो चेहरा था कि उस आंदोलन में और उस आंदोलन के दौरान एक जीप के माध्यम से किसान कुचले गए और जिन मंत्री की, कैबिनेट मंत्री की वो जीप थी, उनको दोबारा से आपने टिकट देने का काम किया। और ये उस अहंकार को तोड़ने का स्वरूप था जो जनादेश हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उस लखीमपुर खीरी में भी भाजपा के उस उम्मीदवार को हराकर इंडिया गठबंधन को जिताने का लोगों ने काम किया, जिनको आपने टिकट दी, जिनके गा-, गाड़ी के नीचे किसान कुचले गए। ये वो अहंकार का स्वरूप था, ये वो अहंकार था सर जो हमने उस अहंकार का एक उदाहरण हमने देखा जब हमारी बेटियां अपने ने न्याय मांग रही थी। ओलंपिक विजेता खिलाड़ी बेटियां, ओलंपिक विजेता पहलवान बेटियां, हरियाणा की बेटियां अपने ने न्याय मांग रही थी। वो हरियाणा जहां कुरुक्षेत्र हुआ, जहां महा कुरुक्षेत्र में महाभारत का युद्ध, हमारी देश की महिला की इज्जत के लिए महाभारत जैसा युद्ध हुआ, ये देश के वो संस्कार हैं। वहाँ की बेटियां अपने लिए न्याय मांग रही थी, दिल्ली के जंतर मंतर पे उनको घसीटा जा रहा था। और ये अहंकार का रूप है जिन्होंने घटी घसीटने के लिए मुख्य आरोपी जो सांसद हैं उन पे मुकदमा सरकार ने दर्ज नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट के कहने पे दर्ज करवाया गया और उनके बेटे को, उनके बेटों को उत्तर प्रदेश में चुनाव में उतारा गया। उत्तर प्रदेश के लोगों ने, हरियाणा के, राजस्थान के, पंजाब के लोगों ने उस अहंकार को तोड़ने का काम किया। और जो हरियाणा की बेटियां, जहां वो अहंकार, हरियाणा की जो बेटियां जिस प्रदेश से आती हैं, मुझे गर्व है कि आज देश में सबसे ज़्यादा विपक्ष की अगर मत प्रतिशत कहीं आई है तो छोटे से प्रदेश हरियाणा के अंदर देश में सबसे ज़्यादा मत प्रतिशत आया है। लोगों ने उस अहंकार को स्वीकार करने का काम किया। ये वो अहंकार ही था एक दिन में 146 सांसदों को, संपूर्ण विपक्ष को एक दिन के अंदर निलंबित करने का काम हुआ। ये वो अहंकार था। देश के लोगों ने उस अहंकार को अस्वीकार करके 234 इंडिया गठबंधन के सांसदों को संख्या बढ़ाकर यहाँ भेजकर और आपसे बहुमत छीनकर यहाँ पे संतुलन साहब बनाने का काम किया, अहंकार को तोड़ने का कार्य किया।
दीपेन जी दीपेन दीपेन जी दीपेन जी वो फैसला सरकार का नहीं होता है, वो फैसला पीठ का था।
ये वो ये वो अहंकार ही था जिस अहंकार की वजह से हर वर्ग को पिछले कुछ वर्षों में अपनी हितों की रक्षा करने के लिए सड़क पे आना पड़ा और सरकार ने हर वर्ग के की अनसुनी करी और हर बार सरकार कहीं ना कहीं अत्याचारी के साथ खड़ी दिखाई दी। हाथरस की बात हो, लखीमपुर खीरी की बात हो, महिला पहलवानों की बात हो, सरकार पीड़ितों के साथ नहीं, अत्याचारियों के साथ खड़ी दिखाई दी। ये वो अहंकार था, हर वर्ग को सड़क पे आना पड़ा। हरियाणा में हमने देखा, हरियाणा में हमने देखा, लोगों ने लोगों ने लो, लोगों ने लोगों ने अपनी इनकी अहंकार की राजनीति पे को अस्वीकार करने का काम किया सर। और इनकी अहंकार की नीति के साथ साथ लोगों ने इनकी बनाम की राजनीति को भी अस्वीकार करने का काम किया। बनाम की राजनीति, एक देशवासी को देश दूसरे देशवासी के आमने सामने खड़ा करने की नीति को लोगों ने अस्वीकार करने का काम किया। कभी नारे आ रहे थे उत्तर बनाम दक्षिण, मैं आपको बताना चाहता हूं, उत्तर बनाम दक्षिण की बात करने वालों को मैं बताना चाहता हूं, इंडिया गठबंधन का सबसे ज्यादा मत प्रतिशत पूरे देश के 28 प्रदेशों में अगर सैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत मत प्रतिशत कहीं आया है तो दिल्ली के तीन तरफ बसे हुए हरियाणा के अंदर आया, उत्तर भारत में आया इंडिया गठबंधन का सबसे ज्यादा मत प्रतिशत कहीं आया है। उत्तर बनाम दक्षिण, इस बनाम बनाम की राजनीति, कहीं धर्म को आधार मान के बनाम, एक धर्म बनाम दूसरा धर्म, कहीं जाति को आधार बना के बनाम। उत्तर प्रदेश में धर्म के आधार पे बनाम की राजनीति को, धर्म के आधार पे ध्रुवीकरण की राजनीति को लोगों ने अस्वीकार किया है, तो हरियाणा में जाति को सहारा बनाकर ध्रुवीकरण करने की राजनीति को अस्वीकार करने का काम लोगों ने किया। हरियाणा एक ऐसा प्रदेश है सर, मैं आपको बताना चाहता हूं कि नब्बे के नब्बे, हमारे नब्बे विधानसभाएं, नब्बे के नब्बे विधानसभाओं में कांग्रेस के मत प्रतिशत में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है और भाजपा के मत प्रतिशत में जबरदस्त गिरावट आई है, चाहे वो विधानसभा क्षेत्र हरियाणा के किसी भौगोलिक क्षेत्र में है या किसी जातीय समीकरण में है। ये दर्शाता है कि बनाम की राजनीति, उत्तर बनाम दक्षिण, एक धर्म बनाम दूसरे धर्म, एक जाति बनाम दूसरी जाति, इस बनाम की राजनीति को लोगों ने अस्वीकार किया है। इस वोट की चोट से लोगों ने अहंकार भी तोड़ा है, बनाम की राजनीति को भी अस्वीकार किया है और लोगों ने संविधान की भी रक्षा करने का काम किया है।
संविधान को बचाने का लोगों ने काम किया है। हमने देखा किस तरीके से इनकी सरकार में संविधान पे लगातार बाबा साहब के संविधान पे प्रहार किए जा रहे, संवैधानिक संस्थाओं पर वार किए जा रहे हैं, संविधान पे प्रहार हो रहे हैं, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी पर किस तरीके से वार और प्रहार किए जा रहे हैं आपने देखा। हमने देखा सर किस तरीके से संविधान के अंतर्गत जिन समाजों के, जिन वर्गों के अपने अधिकार संविधान सुरक्षित करता है, उन वर्गों के अधिकारों पर चोट पहुंचाई जा रही है। हमने देखा सर किस तरीके से सरकारी नौकरियाँ समाप्त की जा रही हैं, चाहे केंद्र सरकार की बात हो या प्रदेश सरकारों की बात हो। हरियाणा के अंदर दो लाख सरकारी पद समाप्त कर दिए गए, जो लगाए भी जा रहे हैं वो कौशल निगम के माध्यम से कच्चे लगाए जा रहे हैं, बिना रिजर्वेशन, बिना पेंशन। इस तरीके से केंद्र सरकार में भी सरकारी नौकरी समाप्त करके एससी समाज के, ओबीसी समाज के जो अधिकार संविधान के अंदर, जो सरकारी नौकरियों के अंदर अधिकार है, उनको बैकडोर से छीनने का काम ये सरकार कर रही थी सर। और संविधान को आगे भी और कुचलने के नारे दिए जा रहे थे, उन नारों को भी लोगों ने अस्वीकार किया। बहुमत आपसे छीन कर आप 400 पार का नारा दे रहे थे, बाबा साहब के संविधान को खंडित करने की बातें कर रहे थे, आपसे बहुमत छीन कर अल्पमत की आपकी सरकार बनवा के संविधान को बचाने का काम किया। इसीलिए जय संविधान, और इसीलिए जब जय संविधान यहाँ पे बोला गया, और ये मैं भी बताना चाहता हूँ मैं क्यों खड़ा हुआ उस समय, क्योंकि इस संविधान से, बाबा साहब के संविधान से मेरा भावनात्मक भी एक संबंध है स्पीकर सर। जब ये संविधान बना, ये जो संविधान, जिस संविधान के आधार पर देश चलता है, संसद चलती है, ये संविधान बना इसी संसद के परिसर में बाबा साहब के नेतृत्व में जब संविधान बना तो मेरे स्वर्गीय दादाजी चौधरी रणबीर सिंह हुड्डा जी भी उस संविधान सभा के एक सदस्य थे। और जब संविधान की मूल प्रति पर दस्तखत किए गए तो बाबा साहब के साथ साथ पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, मौलाना आज़ाद और चौधरी रणबीर सिंह हुड्डा जी के भी दस्तखत उस संविधान की मूल प्रति पर अंकित हैं। जब यहाँ पे जय संविधान बोला गया और पीठ से और आसन से उस पर टोट टिप्पणी की गई, तो मैं समझता हूँ मेरा एक कर्तव्य मैंने महसूस किया कि ये पूछना कि इस पर किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए थी। उसके बाद जो उन्होंने पीठ की तरफ से आगे जो कहा गया, मैं उसका सही कहा गया कि गलत कहा गया, इसका फैसला मैं देशवासियों पे छोड़ता हूँ और, और मैं इस महान सदन के पीठ पर और आसन पर मैं छोड़ता हूँ। मगर लोगों ने संविधान की रक्षा की, अहंकार तोड़ा, आपकी बनाम की राजनीति को नकारने का काम किया। मैं स्पीकर सर, मैं कुछ अभिभाषण को मैं आगे पढ़ रहा था, ये समझ में आ गया कि जनादेश भूल तिथि में नहीं है, कौन से सन की सरकार है, जनादेश को समझने में भूल है सरकार द्वारा। फिर मैंने आगे पढ़ा अभिभाषण, उसमें मैं देख रहा था कि पिछले दस साल के कुछ नारे थे, कुछ वायदे थे, उनका कहीं कोई जिक्र नहीं आया। मैं, मैंने समझा, मैंने ठीक समझा कि आपसे के माध्यम से मैं याद दिला दूँ। कहा गया था दो करोड़ रोजगार देंगे, मगर इसमें आज हम देख रहे हैं सर, 45 साल में रिकॉर्ड बेरोजगारी, एक ऐसी ज्वलंत समस्या, 45 साल का रिकॉर्ड बेरोजगारी का आज इस सरकार ने बनाने का काम किया। लेकिन अभिभाषण में बेरोजगारी शब्द एक बार भी बेरोजगारी शब्द का प्रयोग नहीं किया गया, जैसे बेरोजगारी की समस्या ही नहीं हो। आज आपके सामने, आज देश की हकीकत आपके सामने है। देश में जहां एक और सबसे ज़्यादा बेरोजगारी 45 साल में, तो देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हरियाणा में, शायद इसीलिए देश में सबसे ज़्यादा विपक्ष को मत प्रतिशत आज हरियाणा में इस चुनाव में मिला है। और ये आपकी सरकार ने जवाब दिया पिछले सत्र में जब मैंने सवाल पूछा था कौन से प्रदेश में कितनी बेरोजगारी, सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हरियाणा प्रदेश में। आज हरियाणा प्रदेश के नौजवान को आपने बेरोजगारी की गर्त में उसका भविष्य अंधकारमय कर दिया। कोई नौजवान आज डिप्रेशन की तरफ, नशे में आज हरियाणा देश में आगे बढ़ गया, देश में सबसे ज़्यादा आज नशे की तरफ। अपराध आज अनियंत्रित हो गया हरियाणा के अंदर, आज अंडर एज शूटर गैंग बन गए और अंडर एज शूटर्स में हरियाणा के नौजवान आज वहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आज अपराध में हरियाणा बढ़ गया और पलायन, विदेश की तरफ पलायन, आपने डंकी पिक्चर एक का आपने सुना होगा। आज हरियाणा का नौजवान, जो नौजवान देश की सीमा पे जाकर देश के दुश्मन से लड़ने की बात करता था, आज वो जान हथेली पे रखकर अपना घर बार छोड़कर पनामा के जंगलों के रास्ते में होते हुए अमेरिका की सीमा लांघ कर जब अमेरिका में प्रवेश करता है मजदूरी करने, तो उसके घर में दिवाली मनती है, पटाखे छूटते हैं। आज आप बात कर रहे हैं अमृतकाल की, ये कैसा अमृतकाल है कि नौ, हमारे अमृत, हमारे नौजवानों को अपना देश छोड़कर विदेश में जाना पड़े और कहीं ची-, कहीं जा रहा है हमारा नौजवान अमेरिका में, तो जो सीमा पर दुश्मन से लड़ने की बात करता था, आज वो यूक्रेन और रूस के युद्ध में जाकर हरियाणा का नौजवान लड़ने की बात कर रहा है। ये कैसा, ये कैसा अमृतकाल है? मैं सर, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आज हरियाणा के नौजवान को आज आपने उनके भविष्य को लेकर इतनी बड़ी चोट, अभी नीट की बात आ रही थी, मैं आपकी जानकारी में ये भी ला दूं, अगर देश में केवल रि-, बेरोजगारी का रिकॉर्ड ही हरियाणा में नहीं बना, सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, सबसे ज़्यादा पेपर लीक और सबसे ज़्यादा भर्ती घोटाले पिछले 10 वर्षों में कहीं हुए हैं, तो हरियाणा के अंदर ये पेपर लीक घोटाले हुए हैं। तो आज पेपर लीक, आज पेपर लीक के माध्यम से करोड़ों नौजवानों के भविष्य को अंधकारमय कर रहे हैं। बेरोजगारी का भी भाषण में एक बार भी जिक्र नहीं हुआ। तो उसके साथ साथ मैं देख रहा था इसी अभिभाषण में एक बार भी, एक बार भी भ्रष्टाचार और काले धन का भी अभिभाषण में एक शब्द नहीं कहा गया, ना भ्रष्टाचार, ना, ना भ्रष्टाचार, ना काला धन।
कृपया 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 कंक्लूड कंक्लूड करें।
काला धन, ये वही नारा था, काला धन लाएंगे सबके बांटे पंद्रह लाख आएंगे।
कंक्लूड करें।
नहीं, काला धन आया नहीं, काले धन के बारे में कुछ कहा नहीं गया। अब लोग कह रहे हैं असली नारा ये था, काला धन विदेश से नहीं लाएंगे, काले धन वालों को बीजेपी ज्वाइन कराएंगे, रातों रात काला धन उनका सफेद कराएंगे, वॉशिंग मशीन बनाएंगे। अगर भ्रष्टाचार पे इनका रिकॉर्ड ठीक होता, तो इन्होंने क्यों नहीं वोट मांगी, क्यों नहीं वोट मांगी और क्यों अभी भाषण में भ्रष्टाचार और काले धन का जिक्र नहीं किया? वोट मांगनी चाहिए थे इनको कि हमने कोरोना का टीका लगाने वाली कंपनी से भी चंदा लिया, इस बात पे वोट मांगनी चाहिए थी।
कंक्लूड करें दीपेंद्र जी, दीपेंद्र जी कंक्लूड करें।
भ्रष्टाचार का इनका रिकॉर्ड ठीक होता। मैं याद दिलाना चाहता हूं, एक और इनका नारा था, किसान की आमदनी दुगनी कराएंगे, स्वामीनाथन लागू कराएंगे, तो देख लिया हमने, साढ़े सात सौ किसानों का लहू बहाया आपने, हमने देख लिया कैसी आमदनी दुगनी, किसान की आमदनी दुगनी नहीं हुई, लागत दुगनी हो गई, किसान का दुख दर्द दुगना हो गया। और मैं आज सरकार से कहना चाहता हूं, कम से कम एमएसपी पे तो आप सच रखिए देश के सामने, एमएसपी की लीगल गारंटी आप करिए सरकार को।
काफी सद आपकी पार्टी से काफी सदस्य बोलने वाले हैं और पंद्रह मिनट से ऊपर हो चुका आपका।
मैं, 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 मैं कंक्लूजन की तरफ चल रहा हूं, मैं कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहा हूं कि साहब कम से कम एमएसपी पे तो आप लीगल गारंटी करने का काम करिए।
एक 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 मिनट में खत्म।
सर एक और इनका नारा था, one rank one pension, one rank one pension का नारा था, वो तो भूल गए, नारा बदल दिया, वन रैंक वन पेंशन की जगह no rank no pension, Agniveer योजना ले आए सर। अग्निवीर योजना मैं पूछना चाहता हूं, ये योजना कहां से आई? क्योंकि ना तो ये योजना फौज की मांग थी, ना देश के नौजवान की मांग थी, ना भाजपा के घोषणा पत्र में अग्निवीर योजना थी, ये कहां से आई योजना? और आज इस योजना पे कहा जा रहा है, राजनाथ सिंह जी ने आज कहा कि हमने कंसल्ट किया। मैं राजनाथ सिंह जी को याद दिलाना चाहता हूं कि जनरल नरवणे,
माननीय तेरह सदस्य, आपकी पार्टी से माननीय तेरह सदस्यों को बोलना है और इस योजना, हाँ, इस
सर, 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 हम, हम कर लेंगे सर, अभी कंक्लूड कर रहे हैं सर, आप कंक्लूड कर रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं, जनरल नरवणे ने क्या कहा कि इस योजना ने चौंका दिया तीनों सेनाओं को। आज कह रहे हैं आपने कंसल्ट किया था। फौज की इंटरनल एक रिपोर्ट आई सर, हर अखबार में प्रकाशित हुई एक खबर कि इस योजना की वजह से फौज में आपसी प्रतिद्वंद्विता बन गई जवानों में, आपसी जो मरने मिटने की जज्बा था एक दूसरे के लिए, अब आपसी प्रतिद्वंद्विता और फौज के मनोबल में रिकॉर्ड गिरावट आई। फौज के पास सबसे बड़ा हथियार उसका मनोबल होता है, हमारी देश की फौज का मनोबल आपने गिरा दिया। ऐसी योजना आप लेके आए देश की फौज जिस पे सबको गर्व था पचहत्तर साल में, सरकार कोई भी रही हो, देश की फौज ने कभी तिरंगे को झुकने नहीं दिया। चाहे वो उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा जी की सरकार हो जिसने पाकिस्तान के दो टुकड़े करके दुनिया के भूगोल को बदलने का काम किया, या निन्यानवे में चाहे वो आप ही की सरकार हो जब वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, करगिल में पाकिस्तान के शीश को झुकाने का काम किया, तो वो इसी फौज ने किया, पक्की भर्ती से नियुक्त इस फौज ने किया, आपने उसकी भर बदल दिया।
अब आ, अब आप कंक्लूड करें, कंक्लूड प्लीज करें, प्लीज कंक्लूड करें बस एक मिनट, एक मिनट आप।
मैं मांग करना चाहता हूं कि अग्नि में सर कंक्लूड करें, मैं कंक्लूड कर रहे हैं सर। सर, सर आखिर में मैं ये भी कहना चाहता हूं सर, इन्होंने एक और नारा दिया पाँच ट्रिलियन की इकॉनमी। इकॉनमी पे मैं ज़रूर कहना चाहूँगा सर, पाँच ट्रिलियन इकॉनमी, सर ऐसा ना हो सर, ऑक्सफैम की रिपोर्ट बताती है सर कि एक प्रतिशत जो सबसे अमीर हिंदुस्तानी है उनके पास साठ प्रतिशत की संपत्ति है। ये पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी कहीं इनमें से तीन ट्रिलियन इकोनॉमी अदानी अंबानी के पास ना रह जाए सर। आज ऐसी अर्थव्यवस्था की परिस्थिति बना दी इन्होंने। आज ये नारे तो दे रहे हैं, लेकिन 80 करोड़ देशवासियों को अनाज देना अपनी उपलब्धि बता रहे हैं। मनरेगा की योजना को कांग्रेस का विफलता का प्रतीक आप बता रहे थे। ये 80 करोड़ देशवासियों को जो अनाज दे रहे हो अच्छी बात है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं, आपको बताना चाहता हूं, ये जनादेश क्या है। जनादेश ये है कि वो 80 करोड़ लोग आपसे कह रहे हैं कि हमें अनाज नहीं चाहिए, हमें स्वाभिमान चाहिए और हमें काम चाहिए। हमें सर, सरकार की रोटी नहीं खानी, हमें इज्जत की रोटी खानी, हमें काम चाहिए, हमें रोजगार चाहिए। वो 80 करोड़ लोग ये आपको बता रहे हैं।
धन्यवाद, धन्यवाद आप प्लीज, धन्यवाद।
और आ, मैं आखिर में सर, आखिरी में कंक्लूड, कंक्लूजन में, कंक्लूजन में सर यही कहना चाहता हूँ सर, कंक्लूजन यही कहना चाहते हैं, जहाँ तक अर्थव्यवस्था में सर एक और बात थी, ये कहते थे कि रुपया इतना गिर गया, जब बासठ पे हमारे समय रुपया, रुपया हो गया था कि इज्जत गिर गई हिंदुस्तान की, अब रिकॉर्ड गिरावट आ गई, बासठ से चौरासी पहुंच गया रुपया, अब तो रिकॉर्ड गिरावट आ गई होगी हिंदुस्तान की इज्जत में आपके अनुसार।
अब एक लाइन में, एक, एक लाइन में कंक्लूड करें
तो ये आज अर्थव्यवस्था की स्थिति है।
धन
मैं आखिर में एक ही, एक ही वाक्य कहते हुए अपनी बात को समाप्त करता हूं। ये जनादेश, लोगों ने जनादेश अहंकार के कार्यशैली के लिए नहीं दिया, आपकी तानाशाही की कार्यशैली के लिए जनादेश नहीं दिया, उसको स्क्वायर किया है जनादेश, सबको साथ रख के देश को आगे लेके जाने के लिए जनादेश दिया। और इसको आप अगर अस्वीकार करोगे, आज तो इस जनादेश ने एक मजबूत विपक्ष को जन्म देकर आपके समक्ष, आपके सामने बिठाने का काम किया है। अगर जनादेश नहीं समझोगे, अगली बार आपकी जगह मजबूत विकल्प के रूप में हम आएंगे, ये मैं आपको कहना चाहता हूं।
धन्यवाद। आ, आप, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। संसदीय, संसदीय कार्य मंत्री जी,
सर एक जस्ट अनाउंसमेंट है, क्योंकि अभी काफ़ी लेट तक हम लोग हाउस चलाने वाले हैं और माननीय सदस्यों का यहाँ काफ़ी देर तक मेहनत करके बात भी बोलेंगे और सुनने वाला भी यहाँ है, तो हम लोग ने डिनर का व्यवस्था किया है। उसका जगह मैं जानकारी देना चाहता हूँ। हमारा माननीय सदस्यों के लिए, एमपीज के लिए डाइनिंग रूम फॉर एमपीज, जो एमपीज का डाइनिंग रूम है वहाँ एमपीज के लिए वहाँ भोजन होगा।
ग्राउंड फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर पे।
हाँ, एमपीज डाइनिंग रूम, एम वो आप पैसा का चिंता मत कीजिए, <laughs> वो आप जाके आराम से खाइए। और एमपीज का गेस्ट पैसा हम दे देंगे, इतना तो कर सकते हैं।
जब संसदीय कार्य मंत्री जी कह रहे हैं तो वही, वही होस्ट हैं।
एमपीज गेस्ट, एमपीज का गेस्ट के लिए डाइनिंग रूम फॉर जो मीडिया है उसमें आपका एमपीज का जो गेस्ट यहाँ आपके साथ में जो बाहर में है उनके लिए।
और स्टाफ कैफेटेरिया वो वहाँ फॉर न्यू बिल्डिंग ऑफिशियल्स, ये न्यू बिल्डिंग के जो ऑफिशियल्स है जो हम लोग को सेवा दे रहे हैं, काम कर रहे हैं, सदन चल रहा है उसके लिए। Parliament library cafeteria for security personnel and other allied agencies, security personnel और अलाइड एजेंसीज के लिए खाना का व्यवस्था है पार्लियामेंट लाइब्रेरी कैफेटेरिया में। तो I hope everybody has got this thing and please avail, और शांति से हम लोग देर रात तक चलाएंगे। Thank you. हाँ जी।
जी, पहले
स्टार्ट हो गया जहाँ से
के लिए एक रिक्वेस्ट सर, एक रिक्वेस्ट है सर।
पूछ लीजिए, जब आप हमसे पूछेंगे नहीं, सीधे पूछ लेंगे तो कैसे नहीं।
नहीं सर, आप, आपके माध्यम से सर, आपके माध्यम से सर, ये जो एमपीज का कैफेटेरिया है, जैसे सेंट्रल हॉल में जो टीवी लगे हुए थे सर, उसमें थोड़ा सा ठीक सारी कार्रवाई अच्छे से हम देख
वो कर देंगे सर, अध्यक्ष जी का मैटर है, अध्यक्ष जी की।
चलिए, उसमें संसदीय कार्य मंत्री जी इसमें टीवी लगवा, टीवी लगवा दीजिए।
लेते थे वहाँ जाके, ये भी सर थोड़ा सा।
नहीं, बिल्कुल ठीक सुझाव आपका है। चलिए, श्री एस वेंकटेश जी।